Q1. किस राज्य की हाल ही में वरांडा WLS को एशियाई सेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है तो इसका अंसर है गुजरात Q2. भारत और किस देश के बीच हाल ही में मेत्री पाइपलाइन का उधगाटन हुआ है Q3. भारत और बंगलादेश के बीच Q3. हाल ही में बॉडर रोड और्ग और यानि BRO ने कितने दिन का रिकोर्ड रन नैतिक जो जीला दरार खोला है तो इसका अंसर है शिप्ष्टी एट डेज Q4. हाल ही में पाख जल डमरू मद्य को सबसे तेजी से यानि 5 गंटे 40 मिनट में तेर कर पार करने वाले भारतिय वक्ति कौन बने हैं तो इसका अंसर है संपन रमेश Q5 हाल ही में दूमरपान कानूनों के लिए किश शहर को स्वस्त शहरों के लिए साजेदारी पुरुसकार 150,000 डॉलर मिला है तो इसका अंसर है बैंगलोरू Q6 हाल ही में रिचर्ड डगलस फांस वरी का निधन हुआ है वह कौन थे तो वह अमेरी के आई जम पर थे Q7 हाल ही में पी-म मित्रा योजना के तहट सरकार कितने राजियों में मेगा टेक्स्टाइल पार्क विक्सित करेगी Q7 हाल ही में तजाकिस्तान में सयुक्त राष्ट के रेजिडेंट को ओडिनेटर के रूप में किसे निक्त किया गया है तो इसका अंसर होगा के यार पार्वती Q9 हाल ही में अंतर राष्टिय अपराद में आया लैनि ICC ने किस देश के राष्ट पती के खिलाफ किरफतारी वारेंट जारी किया है तो इसका अंसर होगा रूस के राष्ट पती पुतीन की खिलाफ Q10 हाल ही में किसने सागर परिक्रमा चरण फोर्थ का उधगाटन किया है तो इसका अंसर है परशोत्तम रूपाला Q11 हाल ही में नेश्विक बाजरा संबिलन संपन हुआ है अंसर नई दिल्ली में Q13 हाल ही में चैट GPT के प्रती द्वन्दी फालकन LLM को कहां लॉंच किया गया है तो इसका अंसर होगा अबू धावी Q14 हाल ही में अभ्यासी ड्रेगन 23 में भाग लेने के लिए भारतिय नोसेना P81 का विमान कहां पहुचा है Q15 हाल ही में किसे Governor of the Year 2023 के पुरुषकार से सम्मानित किया गया है तो इसका अंसर है शक्ती कांत दास ऐसी ही और Daily Current Affairs वीडियो के लिए प्लीज नमारे चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you